सो, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे Rg new apps YouTube channel में। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर आप लोग sbi mein kyc अपना सबमिट करना चाहते हो, यानी कि kyc अगर आप करवाना चाहते हो, इसके लिए आपको यहाँ पे जो फॉर्म दिया गया अगर आप इसको भरना चाहते हो तो कैसे भर सकते हो, ये आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ और यहाँ पर ये एक्सप्लेन करके अच्छे से बताऊँगा। सबसे पहले आप यहाँ पे देखोगे लिखा हुआ है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। तो अब आपको यहाँ पर जो आप जिस ब्रांच से ये फॉर्म लेके आए हो उसका नाम यहाँ पे लिख देना है। अगर आपको नहीं पता है तो आप अपनी पासबुक पे देखना, वहाँ पर लिखा होगा, ठीक है, ब्रांच नेम, तो वो आप यहाँ पे लिख देना। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना एक फ़ोटो लगा देना है। फ़ोटो लगाने के बाद यहाँ पर आप देखोगे लिखा हुआ है अकाउंट नंबर, तो यहाँ पर आपको अकाउंट नंबर में आपके पासबुक पे अकाउंट नंबर देखने के लिए मिल जाएगा, वो आपको यहाँ पर अकाउंट नंबर लिख देना है और यहाँ पर पैन नंबर लिख देना। अगर आपके पास पैन कार्ड है तो आप यहाँ पर अपना पैन नंबर लिख दो, और अगर आपके पास पैन कार्ड नहीं है तो आपको यहाँ पर फॉर्म सिक्सटी सबमिट करना पड़ेगा, ये देना पड़ेगा अगर आपके पास पैन कार्ड नहीं है तो। और आप यहाँ पे दूसरा वीडियो देख लेना कि फॉर्म सिक्सटी कैसे भरते हैं। पहले तो आप ब्रांच में जाना और यहाँ पर पैन कार्ड को खाली छोड़ देना अगर आपके पास पैन कार्ड नहीं है, ठीक है, तो इसको आप भरिए मत। इसको खाली छोड़ के बाद छोड़ने के बाद अब यहाँ पर जो आपको बता रहा हूँ, पहले आप पूरा फॉर्म फिल कर लीजिए, उसके बाद बैंक में जाना है और वहाँ पर ये फॉर्म देना है। अगर वहाँ पर आपसे बोलते हैं कि फॉर्म सिक्सटी लेके आओ, जब भी आपका kyc जो डिटेल है वो अपडेट होगा, तब आपको यहाँ पर फॉर्म सिक्सटी भरना है। वैसे यहाँ पर लिखा हुआ है कि आपको फॉर्म सिक्सटी देना पड़ेगा, लेकिन मेरे केस में क्या था कि यहाँ पर मैंने इसको खाली छोड़ दिया था, मेरा हो गया था, ठीक है। अगर बैंक वाले चा, मतलब चाहेंगे, वो मांगेंगे आपसे कि आप फॉर्म सिक्सटी लेकर आओ, तभी आपको देना है। और अगर आपके पास फॉर्म सिक्सटी नहीं है या फिर आप उसको नहीं भर सकते हो तो आप उसको खाली छोड़ दो और आपको सीधा जाना है ब्रांच में और दे देना है फॉर्म। अगर आपसे मांगते हैं तो आप फिर आगे वो दूसरा प्रोसेस हो जाता है, ठीक है। तो इसके लिए आप यहाँ पे दूसरा वीडियो देख लेना कि फॉर्म सिक्सटी कैसे भरते हैं। और आपको ये इंटरनेट से देखने के लिए मिल जाएगा फॉर्म सिक्सटी, तो आप वहाँ से डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड करने के बाद प्रिंट आउट निकाल के आप उसको भी फिल कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर आगे बढ़ते हो तो यहाँ पर आप देखते हो ऑक्यूपेशन में आपको लिखना पड़ेगा कि आप क्या करते हो। अगर आपके पास प्राइवेट जॉब है तो आप यहाँ प्राइवेट जॉब लिख दीजिए लिख दीजिए। अगर आप सेल्फ एम्प्लॉय हैं तो वो भी लिख सकते हो, या फिर अगर आप स्टूडेंट हो तो आप यहाँ पर स्टूडेंट लिख दो। और यहाँ पर एनुअल इनकम यानी कि सालाना इनकम कितनी हो जाती है। अगर आप स्टूडेंट हो तो आपका सालाना इनकम यहाँ पर कुछ भी नहीं होगा, यहाँ पर आप इसको खाली छोड़ देना। और अगर आप कोई भी जॉब कर रहे हो, ठीक है, अगर आप प्राइवेट जॉब करते हो तो उसका आप यहाँ पर लिख दीजिए कि आप यहाँ पे सालाना कितना कमा लेते हो। और उसके बाद यहाँ पर अगर आप स्टूडेंट स्टूडेंट हो तो आप इसको खाली छोड़ देना, कोई दिक्कत नहीं है। आपको यहाँ पर लिखना पड़ेगा ऑक्यूपेशन में कि आप स्टूडेंट हो तभी, ठीक है, तभी आपको यहाँ पे खाली छोड़ना है। उसके बाद यहाँ पे नीचे की तरफ आओगे तो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाता है kyc डॉक्यूमेंट सबमिटेड, ठीक है। तो यहाँ पर आपको अपना आ, कोई एक डॉक्यूमेंट देना पड़ेगा kyc को जो है कि सबमिट करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो पासपोर्ट है, ड्राइविंग लाइसेंस है, वोटर आईडी है और नरेगा कार्ड है। तो यहाँ पर अगर आपके पास हम मान लीजिए पैन कार्ड है या फिर आधार कार्ड है, ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो आधार कार्ड के लिए आप यहाँ पे टिक कर दो, अगर आपके पास आधार कार्ड है तो। वैसे आधार कार्ड सभी लोगों के पास होगा तो यहाँ पे टिक कर देना। और यहाँ पे लिखा हुआ है KYC डॉक्यूमेंट नंबर, यानी कि आपने यहाँ पे इसमें से जो भी आपने डॉक्यूमेंट सिलेक्ट किया है उसका आपको यहाँ पर नंबर लिख देना। जैसे अगर आपने यहाँ पे आधार कार्ड सिलेक्ट किया है तो आप यहाँ पे आधार कार्ड का नंबर लिख दो। उसके बाद यहाँ पे नीचे की तरफ आते हैं हम, तो यहाँ पर अभी आपको सबसे पहले डेट लिख देना है जिस दिन आप ये फॉर्म फिल कर रहे हो। उसके बाद प्लेस लिखना है, प्लेस ये वही रहेगा आपका सिटी, ठीक है, जो भी सिटी है आप वह यहाँ पे लिख देना। और उसके बाद यहाँ पर आपको अपना जो है कि सिग्नेचर कर देना है, और अगर आपको सिग्नेचर करना नहीं आता तो आप तो यहाँ पर आप थंब इंप्रेशन कर सकते हो। और उसके बाद यहाँ पर नीचे की तरफ आओगे तो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाता है नेम, तो आपको सबसे पहले यहाँ पर अपना नाम लिख देना है, जो भी नाम है आपका पूरा नाम लिख दीजिए। यहाँ पे करंट एड्रेस आपका क्या है वो आप लिख दीजिए। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर लिख देना है, ईमेल आईडी लिख देना है। यहाँ पर जो भी आपका ईमेल आईडी हो वो आप यहाँ पर अपना ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर यहाँ पे लिख दो, ठीक है। और यहाँ पे जो आप डिटेल डाल रहे हो, जो यहाँ पर मोबाइल नंबर ईमेल डालोगे, ये सब आपका चेंज हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे नीचे की तरफ आओगे तो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाता है फॉर ऑफिस यूज़ ओनली, ठीक है, फॉर ऑफिस यूज़ सिर्फ लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पर ये आपका जो नीचे वाला जो डिटेल है ये सिर्फ ऑफिस में यूज़ होगा, यानी कि जो बैंक में है वो लोग इसको यूज़ करेंगे, आप इसको खाली छोड़ दो, ठीक है। आपको यहाँ पे नीचे कुछ भी भरने की ज़रूरत नहीं है। अभी यहाँ पे जितना मैंने आपको समझा दिया इतना ही आपको भरना है और बाकी यहाँ पे कुछ भी नहीं भरना है। और अगर आपके पास पैन कार्ड नहीं है तो आप यहाँ पर फॉर्म 60 भर सकते हो। पहले तो आपको बैंक में जाकर के फॉर्म सबमिट करना है, और अगर वो नहीं लेते हैं फॉर्म, बोलते हैं कि आपको फॉर्म 60 लाना पड़ेगा तभी आपको देना है, नहीं तो आप सीधा यहाँ पर अपना आधार कार्ड का फोटो कॉपी करवा लेना और उस पर जो कि अपना सिग्नेचर कर लेना और सिग्नेचर मतलब साइन कर लेना। और उसके बाद यहाँ पर ये दोनों फॉर्म लेके जाना है, आपका आधार कार्ड का फोटो कॉपी और एक ये फॉर्म आपको जाके बैंक में सबमिट करना है। और अगर आपका पैन कार्ड नहीं है तो अगर आपसे फॉर्म 60 मांगते हैं तो आप दे सकते हो। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताना। और फ्रेंड्स, अगर आपको कोई क्वेश्चन पूछना है, अगर आपका कोई सवाल है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हो। मेरा जो इंस्टाग्राम का यूज़र नेम है वो है Umesh Kumar underscore nine three one nine.